आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question है हमारे पास if capital A equal to tan inverse x root three upon two lambda minus x and capital B equal to tan inverse two x minus lambda upon lambda root three then value of A minus B clear देखिए यहाँ पे हम बात करें ए माइनस बी आपको फाइंड करना है तो tan inverse है ना, ये जो फ़र्स्ट वाला है इसमें से माइनस होगा सेकंड वाला आपके पास, तो इसका फॉर्मूला हुआ करता है हमारे पास tan inverse capital X minus tan inverse capital Y, ये इक्वल होता है हमारे पास tan inverse x minus y upon one plus x y के, ये रिजल्ट हुआ करता है हमारे पास, ठीक है। तो ये अप्लाई कर देते हैं हम इसमें, ये जो दो वैल्यूज आपको फाइंड करनी है तो ए माइनस बी जब आप करेंगे तो दोनों में tan inverse आ ही रहा है, तो tan inverse तो बिल्कुल बाहर, x minus Y, तो x minus Y अगर हम करेंगे यहाँ पर तो आपके पास x root three upon two lambda minus x, इसमें से हम माइनस करेंगे two x minus lambda upon lambda root three, ठीक है। ये तो हो गया हमारे पास x minus y upon one plus x y करेंगे तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन आ जाएगा, तो x root three two lambda minus x और इसका मल्टीप्लीकेशन हमारे पास two x minus lambda upon lambda root three के साथ, ठीक है, यही होने वाला है। अब देखें इसको और सॉल्व करते हैं हम आगे, तो हम क्या करते हैं इसको और सॉल्व करने के लिए आगे देखें, इसमें सिंपल आप क्या करें एलसीएम ले लें, तो एलसीएम लेंगे तो डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों में जो आपके पास एलसीएम लेने के बाद जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है वो तो कैंसिल हो जाएगा, लेकिन यहाँ भी जब आप एलसीएम लेंगे तो डिनोमिनेटर में क्या रहेगा, ऊपर रहेगा two lambda minus x lambda root three, और डिनोमिनेटर में भी जब मैं एलसीएम लूंगा तो हमारे पास क्या चल रहा है two lambda minus x lambda root three, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो रिमेनिंग पार्ट क्या रहेगा, एलसीएम लेने के बाद की बात चल रही है, तो ऊपर एलसीएम लेने के बाद एक्स रूट थ्री के साथ तो मल्टीप्लाई होगा lambda root three minus two x minus lambda के साथ मल्टीप्लाई होगा हमारे पास टू लेमडा माइनस एक्स, ठीक है। और डिनोमिनेटर में बात करें हम यहाँ पर तो हमारे पास यहाँ पर टू लेमडा माइनस एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है लेमडा रूट थ्री, ठीक है, और ये प्लस में एक्स रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा, एलसीएम लिया ना आपने, तो आपके पास एक्स रूट थ्री के साथ यहाँ पर टू एक्स माइनस लेमडा ये वैल्यू रहेगी। इसको और सोल्व कर लेते हैं हम, देखें तो आपके पास ये बन रहा है tan inverse, न्यूमरेटर में बात करें तो हमारे पास मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स लेमडा ये रह गया माइनस, सेकेंड पार्ट आप देखें यहाँ पे आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास टू एक्स से टू लेमडा मल्टीप्लाई होगा तो फोर लेमडा एक्स, नेक्स्ट टर्म आएगी हमारे पास minus two x square, clear देख लें आप, फिर आ रहा हमारे पास यहाँ पे माइनस टू लेमडा स्क्वायर और लास्ट में आ रहा है हमारे पास यहाँ पर लेमडा एक्स, वो भी प्लस में, प्लस का लेमडा एक्स, क्लियर। और डिनोमिनेटर में बात करें हम यहाँ पर तो देखें टर्म क्या बनेगी आपके पास, लेमडा रूट थ्री मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स लेमडा रूट थ्री ऐसा आएगा, या टू रूट थ्री आएगा, सिक्स नहीं है वो रूट थ्री चल रहा है आपके पास, तो टू रूट थ्री ही बनेगा, two root three lambda square, और माइनस एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस थ्री लेमडा एक्स। आगे देखें इसके साथ प्लस, एक तो आपके पास आएगा यहाँ पर two root three x square, clear, देख लें आप, और लास्ट में आएगा आपके पास माइनस में लेमडा एक्स रूट थ्री, ये टर्म आएगी, क्लियर। अब देखें आगे आप इसके डिनोमिनेटर में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपके पास ये जो सेकंड टर्म है और फोर्थ टर्म है, है ना, ये माइनस में आ रही है दोनों टर्म, ठीक है, तो ये दोनों टर्म क्या हो जाएगी हमारे पास, डबल हो जाएगी। और यहाँ पे आपके पास ये जो टर्म है तो डबल हो जाएगी, तो इन सभी में से आपके पास वैल्यूज तो कॉमन आएगी सही। क्या कॉमन आएगा, देखें टू रूट थ्री कॉमन आएगा सभी में डबल होने के बाद। ये tan inverse, न्यूमरेटर में बात करें हम क्या क्या बच रहा है हमारे पास, टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू लेमडा स्क्वायर प्लस में रहेगा, बाहर माइनस चल रहा है तो ठीक है। लेमडा एक्स वाली टर्म की बात कर लेते हैं, तो आपके पास एक लेमडा एक्स ये रहा और साथ में ये फोर लेमडा एक्स, तो फाइव लेमडा एक्स हो रहा है प्लस में, ठीक है, और प्लस के आगे माइनस लग रहा है तो माइनस हो गया, और प्लस का थ्री, तो ये बच रहा है माइनस का टू लेमडा एक्स, क्लियर। और डिनोमिनेटर में बात करें हम, देख लें आप ये सिंपल लेमडा एक्स और फोर लेमडा एक्स प्लस का फाइव हुआ है और प्लस फाइव के आगे माइनस चल रहा है तो माइनस फाइव और प्लस थ्री तो माइनस टू रहेगा। डिनोमिनेटर में हमारे पास क्या हुआ देख लें आप, ये सेकंड और फोर्थ को, तो ये डबल होगी ना टर्म, तो सभी में से टू रूट थ्री में कॉमन ले लेता हूँ। टू रूट थ्री कॉमन लूंगा तो लेमडा स्क्वायर बचेगा एक तो प्लस का, एक्स स्क्वायर प्लस का बचेगा, और ये जो लेमडा एक्स है ये माइनस का बचेगा, ठीक है। अब हमारे पास बन रहा है ये tan inverse, ऊपर से आपके पास टू कॉमन आएगा, तो टू कॉमन आने के बाद जो टर्म बचेगी है ना, वो वही टर्म है जो डिनोमिनेटर में चल रही है, देख लें आप। हमने क्या किया, न्यूमरेटर में टू कॉमन लिया, तो टू कॉमन लेने के बाद lambda square plus x square minus lambda x ये बच रहा है, और डिनोमिनेटर में चल रहा है टू रूट थ्री के साथ lambda square plus x square minus lambda x. तो यहाँ ये आपके पास टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये जो आपके पास फैक्टर आ रहा है ये सेम आ रहा है तो फैक्टर भी क्या हो जाएगा, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो ऊपर तो वन रहेगा और डिनोमिनेटर में रहेगा हमारे पास रूट थ्री, क्लियर। तो टेन अपॉन ये tan inverse one upon root three ये आपके पास बच रहा है, तो ये वैल्यू आएगी आपके पास किसके इक्वल, थर्टी डिग्री के इक्वल आएगी, क्लियर। तो ऑप्शन में देख लें आप thirty degree, option number second is correct option.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।